वेल गाइस, इस वाले वीडियो में एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे जो है आप अपने credit card के बैलेंस को सीधा bank account में ट्रांसफर कर सकते हो। बेसिकली हम जो है credit card लिमिट को अगर bank account में ट्रांसफर करते हैं तो हमको मिनिमम से मिनिमम 2.3% का charges तो देना ही पड़ता है। लेकिन यहाँ पे गाइस हम जो है कोशिश करेंगे कि बिल्कुल 0% का जो है हमें charges लगे और यहाँ पे मैं आपको लेके दिखाऊंगा भी, तो टिल the end आपको बने रहना है। और सारे ऑफर्स के बारे में सबसे पहले जो है अपडेट आता है टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल हमारा नया है, जल्दी जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लो। और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे सीधा इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो कर लो, ठीक है। तो चलो देखते हैं कैसे हम जो है अपने credit card के बैलेंस को डायरेक्ट bank account में ट्रांसफर कर सकते हैं, वो भी 0% charges के साथ। तो without wasting time let get jump into the video.
Guys अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से कर लेना। तो credit card के लिमिट को bank account में ट्रांसफर कर सकते हैं, Paytm से करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम Paytm ओपन करेंगे और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको करना है। पे गाइस देख सकते हो मैंने जो है Paytm को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे सारे बैलेंस वगैरह मैं सब कुछ आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं अपना बैलेंस दिखा देता हूँ, वॉलेट का बैलेंस कितना है, क्योंकि पैसे जो है हमारे वॉलेट में ही ऐड होंगे, ठीक है। तो इसके लिए वॉलेट बैलेंस देख सकते हो यहाँ पे ज़ीरो रुपीज़ है। जो Paytm bank account है ना, तो उसका भी बैलेंस एक बार दिखा देता हूँ और credit card का बैलेंस भी आपको दिखाऊंगा मैं अभी। देख सकते हो मेरा Paytm बैलेंस जो है फाइव हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ है।
मैं अपना आई मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करके दिखा देता हूँ कि मेरे credit card में कितना बैलेंस है, ठीक है, वो भी आपको दिखाना पड़ेगा ना। यहाँ पे मैं आप, आपको ऐड करके दिखाऊंगा कितना पैसे मैं ऐड कर रहा हूँ, मेरे credit card से कट रहे हैं कि नहीं और कितना charges लग रहा है, वो, वो सारा कुछ आपको देखना पड़ेगा, है ना गाइस। तो इसके लिए मैं सीधा अपना आई मोबाइल एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। देखो ये मेरा आई मोबाइल एप्लीकेशन है, तो यहाँ पे देख सकते हो आई मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करा हुआ है। अब यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ मैं अपना कार्ड बैलेंस आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। लाटेस्ट बिल पे जाऊँगा और यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो लिमिट है वो कितना है, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड लिमिट है, लेकिन जो अवेलेबल बैलेंस है वो कितना है, one lakh ninety six thousand two hundred and seventeen point three zero rupees, ठीक है। तो छः हज़ार दो सौ सत्रह रुपये एक्स्ट्रा इसमें डला हुआ है ऑलरेडी। तो ये छः हज़ार रुपये मैं अभी आपको ऐड करके दिखाऊंगा अपने Paytm वॉलेट में, ठीक है, वो भी ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट के साथ। देखो यहाँ पे क्या होता है गाइस, आपको सेम वही का वही जो है फॉलो करना है, ठीक है। तो अभी चलो Paytm ओपन कर लेते हैं, बैलेंस वगैरह सब कुछ आपने देख लिया, Paytm ओपन हो चुका है। अब मैं आपको ऑफर दिखा देता हूँ। ऑलमोस्ट सभी को ये ऑफर मिला हुआ है। आपका Paytm अकाउंट जो है थोड़ा बहुत पुराना होना चाहिए, छह महीना पुराना है, उसके अकाउंट में ऑफर जो है अवेलेबल है। देखो ऑफर हम किसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, देखो यहाँ पे मैं सीधा लोगों पे क्लिक करूंगा, कैशबैक और ऑफर्स पे हम चले जाएंगे और ऐड मनी ऑफर हम देखेंगे। यहाँ पे देखो यहाँ पे सबसे ऊपर जो है ऐड मनी ऑफर आपको मिल जाएगा वन एक्स कैशबैक, ठीक है। और दूसरा जो सेकंड ऑफर है add money to your Paytm wallet, ये दो परसेंट कैशबैक मिलेगा आपको, तो इसका हम इस्तेमाल करेंगे। वैसे ऑफर जो है पड़ा रहता है हर वक्त, तो यहाँ पे इसका हम इस्तेमाल करेंगे, टू परसेंट कैशबैक हमको मिल जाएगा। अगर हम यहाँ पे Paytm में credit card से पैसे ऐड करते हैं तो हमको जो है टू थ्री परसेंट का स्ट्रेट जो है charges देना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे अगर हमको दो परसेंट का कैशबैक मिल जाए तो हमको 0.3 परसेंट देना पड़ेगा, मतलब 30 पैसे। ऐसे में अगर मैं छः हज़ार रुपये यहाँ पे ऐड करूंगा तो करीब करीब मेरे को लग जाएंगे मतलब 2.3 परसेंट के हिसाब से जो है वन थर्टी एट रुपीज़। तो अगर हमें दो परसेंट का यहाँ पे कैशबैक मिल जाता है तो स्ट्रेट हमारा दो परसेंट कम हो जाता है, मतलब 0.3 परसेंट ही हमको लगेंगे, 30 पैसा ही लगेगा। तो सौ रुपये में तीस पैसा मतलब जो है हम छः हज़ार ऐड करेंगे तो हमको ओनली अट्ठारह रुपये ही देना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट ना के बराबर है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। देखो मैं यहाँ पे आपको ऐड करके दिखाऊंगा, ओनली बताऊंगा नहीं। देख सकते हो यहाँ पे मैंने उस पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे सारे टर्म्स एंड कंडीशंस तो मैंने बता दिए हैं। देखो मिनिमम जो ऐड होगा वो हज़ार रुपये आपको करना पड़ेगा और टू परसेंट का मिलेगा और मतलब सारे डेट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है और अप टू वन फिफ्टी मिलेगा। मतलब आप कितने रुपीस ऐड कर सकते हो वो आप हिसाब लगा लेना कि credit card से तो ये पैसे कट जाएंगे, लेकिन सीधा आके जो है आपके वॉलेट में, Paytm के वॉलेट में ऐड होंगे। देखो यहाँ पे एक्टिव ऑफर पे हम क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है ऐड मनी पे हम क्लिक कर देंगे। फर्स्ट पेमेंट यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्ट्रेट जो है हम छः हज़ार रुपये डालने वाले हैं। देख सकते हो यहाँ पे जो है मैंने छः हज़ार रुपये डाल दिए हैं। अब यहाँ proceed to add six thousand rupees, ठीक है, तो उस पर आपको टैप कर देना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है। हम जो है सिलेक्ट करेंगे अपने credit card को, ठीक है। तो जो वाला credit card यहाँ पे ऐड है, ये credit card नहीं, दूसरा credit card जो मैंने बैलेंस आपको दिखाया तो उसको हमको ऐड करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे credit card पे मैंने क्लिक कर दिया, क्रेडिट डेबिट कार्ड पे मैंने क्लिक कर दिया। अब कार्ड नंबर वगैरह सब कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। सारे इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे डाल दिया। अब जो है देख सकते हो यहाँ पे पे six thousand one thirty eight rupees, जैसा मैंने आपको बताया है कि देख सकते हो यहाँ पे वन थर्टी एट रुपीज़ जो है हमारा charges बनता है, ठीक है। तो ये वन थर्टी एट रुपीज़ हमारे Paytm वॉलेट में ऐड हो जाएंगे कैशबैक के रूप में, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ देख सकते हो टू पॉइंट थ्री परसेंट का charges एप्लीकेबल और यहाँ पे हमको जो है अट्ठारह रुपीज़ ही charges देना पड़ेगा। That means हमको जो है स्ट्रेट का स्ट्रेट जो है वन ट्वेंटी रुपीज़ का कैशबैक मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ओटीपी डाल दिया। अब टैप टू सबमिट ओटीपी पे हम क्लिक कर देंगे। अब ये जो है प्रोसेसिंग में है, देख सकते हो गाइस ऐड मनी तो हमारा हो चुका है। अब जो है हम वेट करते हैं कि हमारा जो कैशबैक है वन ट्वेंटी रुपीज़ का वो कब तक यहाँ पे ऐड हो जाता है। Six thousand one hundred thirty eight rupees जो है हमारा credit card से बैलेंस कट हो गए हैं। मैं अभी आपको जाके credit card का बैलेंस शो कराता हूँ। सेम वही वाला अकाउंट है, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड जो है लिमिट है। अब यहाँ पे छः हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये कट चुका है। देखो यहाँ पे जो था एक्स्ट्रा था one ninety six thousand two hundred and सत्रह रुपये जो है यहाँ पे था, जो कि अभी के टाइम में एक लाख नब्बे हज़ार सेवेंटी नाइन रुपीज़ ओनली अभी बढ़ा हुआ है। अभी चलो देखते हैं हमको जो है कैशबैक मिला है कि नहीं। तो इसके लिए हम Paytm को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हो हमको एक कार्ड मिला हुआ है कैशबैक ऑफर में। अब इसको हम स्क्रैच करते हैं और देखते हैं इसमें क्या आया है।
देख सकते हो गाइस एक सौ बाईस रुपए का पैश, ये कैशबैक पॉइंट नहीं है, सीधा एक सौ बाईस रुपए कैशबैक के रूप में हमको मिल गया है। अभी अगर मैं आप Paytm वॉलेट में जाऊंगा और ट्रांजैक्शन वाले सेक्शन में अगर जाके दिखाऊं ना, तो ये बिल्कुल फ्री में मेरा लिमिट जो है Paytm वॉलेट में ऐड हो चुका है। अब यहाँ से आप bank account में आराम से सेंड कर सकते हो। आपको पता है बिना charges के आप bank account में सेंड कर सकते हो, ठीक है। तो ऑलमोस्ट जो है कितना रुपए कटा है हमारा, पंद्रह रुपए ही charges देना पड़ा हमको। छह हजार ऐड करने के ओनली पंद्रह रुपए हमें जो है charges देना पड़ा। तो ये रहा Paytm वॉलेट। अब यहाँ देख सकते हो जो जीरो रुपीज था मेरा छह हजार एक सौ बाईस रुपए छिहत्तर पैसे हो गया, जो एक सौ बाईस रुपए छिहत्तर पैसे भी ऐड हो गए। मतलब जो कैशबैक है वो इंस्टेंटली आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे शो तो करता है चौबीस घंटे या फिर अड़तालीस घंटे, लेकिन उतना टाइम नहीं लगता, इंस्टेंटली आपके यहाँ पे कैशबैक ऐड हो जाएंगे। तो हमने ऐड करा छः हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये और हमको मिला कितना, छः हज़ार एक सौ बाईस रुपये छिहत्तर पैसे, मतलब जो है ऑलमोस्ट छः हज़ार एक सौ तेईस रुपये। तो हमारा charges कितना लगा, ओनली फिफ्टीन रुपीज़। देखो यहाँ पे पासबुक लिखा हुआ है, तो पासबुक पे थोड़ा क्लिक करके आपको बताता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे जो है छः हज़ार रुपये अभी अभी ऐड किया और एक सौ बाईस रुपये छिहत्तर पैसे Paytm कैशबैक रिसीव हुए हैं हमको, ठीक है। तो टाइम भी आप देख लो, पाँच बजकर छत्तीस मिनट पी एम, पाँच अड़तीस पी एम, ठीक है। तो यहाँ पे दो ही मिनट का इधर उधर है, दो मिनट में जो है हमको कैशबैक मिल गया है। तो इस तरह से आप जाके सीधा अपने credit card के बैलेंस को बिना कोई चार्ज के अपने Paytm वॉलेट में ऐड कर सकते हो। तो I hope आपको समझ आ गया होगा।
तो गाइस देखा आपने, काफी सिंपल सा मेथड था ये। हो सकता है कुछ लोग बोलेंगे अभी, मतलब कमेंट में कमेंट करेंगे कि ये तो पहले से ही है, लेकिन पहले से ही, लेकिन उसको जो है आपको ढूंढ के निकालना पड़ेगा, आपको हर वक्त अपडेट रहना पड़ेगा। तो अभी के टाइम में ये अपडेट है तो आप ऑलमोस्ट सभी को मिला हुआ है, सभी Paytm यूजर्स को मिला हुआ है। अगर आपने Paytm अकाउंट अभी तक नहीं बनाया हुआ है तो आप जाओ link in the description Paytm का, उसको जाके साइन अप कर लो और आज ही से जो है Paytm को यूज करना शुरू करो। I hope आपको डिटेल समझ आ गया होगा। तो इस तरह से जो है जीरो इन्वेस्ट के कैसे आप रेफर करके अर्निंग कर सकते हो, उसके ऊपर हम डेली बेसिस पे अपने चैनल पे वीडियो लाते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो देखो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसे तोड़ डालो, फोड़ डालो, कुछ भी कर डालो, लेकिन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। और साइड में जो टल्ली है उसे भी दबा देना ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहेगा। और गाइस टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन करना और इंस्टाग्राम पे जरूर से फॉलो करना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।